बढ़ते आगे 36 गड़ के ट्रेन यात्रियों के एक बार फिर से मुश्किलें बढ़ गई हैं जो भी लोग अपने अपने घर लोटेंगे या फिर यहां से जो लोग यात्रा करेंगे अपने कर्म भूमी की ओर उनके लिए मुश्किलें बढ़ते भी नज़र आएंगी हाला कि जो जानकारी हैं हमारे पास सामने आई है कोई बैकल्पिक वबस्था रेलवे क्योट से नहीं जात्री हैं उनकी परिशानी एक बार फिर से बढ़ते भी नज़र आएंगी और जैसा कि आप पहले भी बता रहे थे कि कोई वेकल्पिक विवस्था रेलवे की ओर से नहीं की गई है देखे सबसे बड़ी परिशानी का विशाय तभी बनता है जब रेलवे की तरफ से ट्रेने तो कैंसल कर दी जाती है लेकिन वेकल्पिक विवस्थान नहीं की जाती इसके चलते अब यात्रियों को परिशानी जो है वो और बढ़ती हुई दिखाए देती है एक बार फिर से चतिसगर के रेलियात्रियों के लिए बुरी खबर है परिशानी भरी खबर है कि 22 नवंबर से करीब 30 ट्रेने रद रहेंगी ये वो ट्रेने हैं जो 36 गर से होकर गुजरती है सबसे महत्मून बात यह है कि वरतमान में तिवहार का सीजन है और तिवहार के सीजन के चलते एक अपना रोजी रोटी चलाते हैं और यहां पर रहने के साथ साथ अगर तिवहार का सीजन है तो अपने घर गए हुए है वाफसी के लिए कोई बेवस्था जो है वो ट्रेन थी और चानक से कैंसल हो गई है तो अब परिशानी बढ़ती हुई दिखाई दी रही हाला कि ट्रे में लोगों को अब खुद ही अपनी बेवस्था करनी होगी और जो जिन लोगों ने अपनी टिकेट बुक करा ली थी जिन लोगों ने अपना रेजरवेशन ले लिया था उनका रेजरवेशन जो है वो कैंसल हो जाएगा और जो ऑनलाइन या आफलाइन जो पैसे लगे हैं अखिर ऐसी क्या वजह है कि बार-बार मैंटेनेंस का काम कराया जा रहा है ट्रैकों पर जिसकी वज़े से ट्रेनों को कैंसल करना पड़ा है क्योंकि हम लंबे वक्त से देख रहे हैं कि 36 गड में ही क्यूं ट्रेने लगातार कैंसल हो रहे हैं। कॉंग्रेस ने भी रेल्रों को आंदोलन किया था, कॉंग्रेस की उड़ से भी यहां पर वो विरोध जिताए गया था, तो ऐसी क्या वज़ा है कि बार-बार मेंटेनन्स का काम प्रैक्ट पर करना पड़ रहा है? जाओं देखिये, आज थिस गड़ में रेल्वेज की तरफ से ट्रेनों को कैंसल करने का सिलचला यह आज आज यह ही नए रही है, करीम हम देखे तो लगभक तीन साल होने को जा रहे है, कोरोना कार्णा शुरू हुआ था और कोरोना काल के शुरू होने के साथ साथ ही ट्रेनो का रद्ध होने का सिलसला जो है वो शुरू हुआ तो जो अब तक थमता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है हज्जारों ट्रेने जो है पहले भी कैंसल की जा चुकी है और वो सिलसला अभी भी जा रही है अब ऐसे में सवाल जरूर उठता है स्वाभाविक है कि एक लंबा वक्त बीट जाता है उसके बाद भी इसी तरीके कि लोगों को परिशानी हो रही है तो अखर करण किरेंटीनेंस के मैंटिनस का हावाला दिया जाता जाता है कभी connectivity का हवाला दिया जाता है इन हवालों से लोगों की परिशानी जो है वो हल नहीं होती यही करण है कि 36 गर्ड सरकार या 36 गर्ड कॉंगरिस को बार बार मौका मिलता है वो बार बार निशाना साधा जाता है अभी हाल ही में मुकमंतरी बूपेज बगिल ने एक ट्वीट किया एक social media social account अपने एक्स से उन्होंने एक post किया है उस post में एक अखवार की ख़बर प्रकाशित की एक ख़बर जो है कि चुनाव खत्म होते ही एक बार फिर से खेल शुरू हो गया अब यह सीधा निसाना केंदर सरकार पर है केंदर सरकार की बेवस्थाओं पर है क्योंकि रेलवेस की बेवस्था है वो केंदर सरकार के अंतरकत आती है सबसे महत्मूल बात यह है कि पूरे देश भर में 36 गड़ एक मात्रयासा राज है जहां से ट्रेनों का कैंसल होने का जो सिल्सला है काफी लंबे समय से चला रहा है और अभी तक यह सुचारू जो बेवस्था है नहीं हो पाई है और यही कराने कि लोगों की परिशानी तो बिवस्था है यह आम लोगों से जड़ускही होई है क्योंकि बागी अगर साधन की बात करेंगे घील επι में हें से अब इस созд gel쁨 करने वाला व्यकति isn't it देखना होगा कि यह जो सेल्सिल